नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा, एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसको करने के बाद आप धमाल मचा दोगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राज वर्मा और आप देख रहे हो बिल्कुल देसी इलाज चैनल को। तो पहले चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों ये नुस्खा उनके लिए है जो अपने पार्टनर के साथ में कम टाइम लगा पाते हो, यानी कि बिस्तर पर जाते ही झड़ जाते हो, उनके लिए ये नुस्खा है। यानी कि आप समझ ही रहे होगा मैं क्या कह रहा हूँ। जैसे ही आप बिस्तर पे जाते हो पार्टनर के साथ में यहाँ वहाँ टच करते हो और आपका निकल जाता है, तो उन लोगों के लिए ये नुस्खा है। बिल्कुल इस इस नुस्खे को करने से आपका टाइम भी बढ़ जाएगा, साथ ही साथ आपको इंजॉय पूरा पूरा मिलेगा और अपने पार्टनर को भी पूरी तरह से संतुष्ट कर पाओगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने करना क्या है, इसमें कुछ भी करना नहीं है दोस्तों, कोई भी ऐसी कोई आलतू फालतू चीज़ नहीं मैं बता रहा हूँ, ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग ये ट्रिक है, ठीक है। तो जैसे ये गोलियां वगैरह खाते हैं ना लोग करने से पहले, एक घंटा पहले, तो ये तो होता है कि तो उसी दिन के लिए होता है गोली का, ठीक है। और ये जो नुस्खा है ये परमानेंट ही आपका प्रॉब्लम को ठीक कर देगा। तो क्या करना है आपने दोस्तों, जैसे ही आप बिस्तर पे जाते हो उससे पहले एक घंटे पहले आपने अजवाइन का एक चम्मच मुंह में डाल के ऊपर से एक गिलास दूध पी लेना है, ठीक है, समझ रहे हो आप। एक चम्मच अजवाइन, अजवाइन आपके घर में, सबके घरों में रसोई में आपको मिल जाएगी, किसी को भी नहीं बताना, ठीक है, अपनी बीवी को बिल्कुल भी नहीं बताना। और आपने इसका एक चम्मच मुंह में डाल के ऊपर से गर्म दूध, हल्का गर्म दूध पी लेना है। दोस्तों एक घंटे बाद आप देखोगे कि आपकी जो नसें हैं वो टाइट होने लगी हैं, ठीक है, और आपका मन मचलने लगा है। ये नुस्खा आप एक बार ज़रूर करके देखिए मेरे कहने पे, ठीक है। और जो गोलियां वगैरह खाते हो ना, उससे भी ये कई गुना ज़्यादा काम करेगा। तो आपने क्या करना है कि एक घंटे पहले इसको खा लेना है दूध के साथ में और फिर बिस्तर पे कूद जाना है, ठीक है। आप देखोगे कि आप मतलब सुबह आपको पता लग जाएगा, ठीक है, मैं कुछ नहीं बताता हूँ, ठीक है। आपकी बीबी आपसे हैरान हो जाएगी कि ये मतलब क्या इन्होंने आज ऐसा खा लिया है भाई कि ये रुक रुक ही नहीं रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये नुस्खा वैसे बिल्कुल सेफ़ है, बिल्कुल आयुर्वेदिक है, लेकिन पहले से अगर किसी की दवाइयाँ वगैरह चल रही हैं तो उनको ये नुस्खा नहीं करना चाहिए और करने से पहले एक बार अपने वैद्य की सलाह ज़रूर ले लेनी चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।